हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं साउथ अफ्रीका ओडीडी में होने वाले सेकंड सेमीफाइनल मुकाबले की। लायंस और Knights के बीच में मुकाबला होने वाला है। लायंस का टूर्नामेंट अगर आप देखोगे और Knights का टूर्नामेंट अगर आप कंपेयर करोगे ना, तो Knights की टीम के इतने ज़्यादा मुकाबले ही नहीं हुए। चार मुकाबले हुए, उसमें तीन तो इनके रद्द ही हो गए, एक मुकाबला कंप्लीट करा है ना, जो कंप्लीट करा उसमें वो ये जीत कर आए। प्लस साथ में अगर मैं बात करूं हमारा जो लायंस की टीम है, लायंस की टीम के मुकाबले ज़्यादा हुए हैं, उनके चौदह पॉइंट्स हैं, ग्रुप बी में थी ये। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे, क्या हमारे पास playing 11 रहने वाली है, क्या pitch report है, क्या कौन से प्लेयर्स खेलेंगे, क्या नहीं खेलेंगे और पिछले मुकाबलों में क्या परफॉर्मेंस रही है। तो अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सेकंड सेमीफाइनल है ये, खेला जाएगा Knights और लायंस के बीच में, होने वाला है स्वीनिस पार्क पोचफील्ड में। सारे के सारे मुकाबले यहीं पर इसी ग्राउंड के ऊपर हुए हैं। डेढ़ बजे आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा और सुपरस्टार और सीएसएन चैनल होगा इनका यूट्यूब पे, वहाँ पर आप लाइव देख सकते हो। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास पूल बी में लायंस ने सबसे ऊपर ख़त्म करा था अपना टूर्नामेंट। Knights का टूर्नामेंट इतना ज़्यादा बढ़िया इसलिए नहीं रहा क्योंकि भैया इनके मैचेस ही कंप्लीट नहीं हुए, तो वो आपको देखकर चलना है। कई सारे मुकाबले साउथ अफ्रीका में रद्द इसीलिए हो गए थे, कोविड की जो दूसरी आई थी वेव, उस वजह से यहाँ पर मुकाबले बहुत ज़्यादा रद्द हो गए थे। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, सौ परसेंट चांसेस हैं भैया रेन के, रेन पूरे के पूरे दिन रेन है यहाँ पर, तो ये देखकर चलना कि भैया कितने ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पर रेन के और शायद हमें मुकाबला पूरा ना होता हुआ दिखे। pitch report की अगर मैं बात करूँ तो कुछ ज़्यादा चेंज देखने को मिला नहीं है। फोरकास्ट में सिर्फ और सिर्फ रेन ही रेन है, तो ये हो सकता है कि भैया एक्स्ट्रा मॉइस्चर आपको देखने को मिल जाए, तो स्टार्टिंग में जौन से भी टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग पहले करने का ही निर्णय लेगी, क्योंकि सही बताऊं तो मॉइस्चर की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो सकती हैं बैट्समैन को। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की अगर मैं बात करूं, 264 रन जो पिछले तीन मुकाबले यहाँ पर खेले गए हैं। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग दो बार चेस करते टीम जीती है, एक बार यहाँ पर हारी है। लायंस की टीम की अगर मैं बात करूं, रियान रिकल्टन आपके पास है, डब्ल्यू मार्शल आपके पास है, रिजा हेंड्रिक्स, डोमिनिक हेंड्रिक्स, फिर उसके बाद एन डी एन बर्ग आपके पास है, उसके डी पॉटियर आपके पास है, बी फॉर्चून आपके पास है, उसके बाद एम सबीतो आपके पास है, एस मंगला आपके पास है, ए फंगीसो आपके पास है, ई हॉकिन आपके पास है। अब अगर मैं बात करूँ Knights की तो पी वैन बिल्जन आपके पास है, एम मकवे, डब्ल्यू मकवेता आपके पास है, उसके बाद जे सिनमैन आपके पास है, पी क्रूगर आपके पास है, ए गॉस आपके पास है, भैरदीन आपके पास है, पी बोथा आपके पास है, एफ एडम्स आपके पास है, एस वॉन बर्ग आपके पास है, कजीसो आपके पास है और उसके बाद एम बदूजा आपके पास है। तो ये आपके लिए playing 11 रहने वाली है और चांसेस ये हैं कि इसी प्लेइंग playing 11 के साथ टीम उतरने वाली है।
अब यहाँ पर अगर आप देखो, जैसे मैंने आपको बताया, Knights जो हैं दूसरे नंबर की टीम है यहाँ पर और इनके तीन मुकाबले रद्द हो गए थे। एक मुकाबला ये हार कर आए हैं। मेन बात क्या है कि इनके पॉइंट्स ज़्यादा हैं और यहाँ पर टाइटन्स के पॉइंट्स कम है, तो टाइटन्स के पाँच पॉइंट हैं और यहाँ पर अगर आप देखो तो Knights के छः। ये ऊपर की दो दो टीम्स ही भिड़ी हैं। पिछला मुकाबला आपको डॉल्फिन और यहाँ पर कोबरा के बीच में देखने को मिला था और अभी जो है Knights और लायंस खेलते हुए हमें दिखेंगी। लायंस का टूर्नामेंट बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है और इनके बैट्समैन ने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करा। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास किन किन बैट्समैन ने बढ़िया परफॉर्म करा, Knights की अगर हम बात करें और लायंस की अगर हम बात करें तो लायंस की टीम अपना पिछला मुकाबला केप कोबराक्स के खिलाफ हार कर आए हैं। वो जो इंटर ग्रुप मुकाबले हुए वहाँ पर ये हार कर आए हैं। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लायंस की टीम ने देखो, हाँ, आर हेंड्रिक्स ने छः रन मारे, के रोपलोना ने अट्ठाईस रन, डी हेंड्रिक्स ने बीस रन, फिर उसके बाद एम वैन बिल्जन की अगर मैं बात करूँ अट्ठारह रन, वैन बर्ग पैंतीस रन। तो ओवरऑल पिछले मुकाबले में इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं थी। बी फॉर्चून ने थर्टी नाइन, ई हॉकिन ने थर्टी सेवन। बट अगर आप इससे पिछले मुकाबलों की बात करोगे तो वहाँ पर इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही थी। बी फॉर्चून ने दो विकेट चटकाई, पंगोलो ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई है, बोकाको ने यहाँ पर एक विकेट और ई हॉकिन ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई है। तो ये आपको देखकर चलना है क्योंकि भैया बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये ही प्लेयर्स, ये ही बॉलर्स आपको ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करके दे जाएं। अब यहाँ पर लायंस के अगर पिछले मुकाबले की बात करूँ, लायंस और जो हमारे पास जो अभी Knights का मुकाबला है उसकी अगर हम बात करें तो वो मुकाबला कंप्लीट ही नहीं हुआ था लायंस और Knights का, क्योंकि स्टार्टिंग में कई सारे मुकाबले रद्द हो गए थे। Knights का एकमात्र मुकाबला हुआ है, उसकी हम बात कर लेते हैं कि Knights ने उस मुकाबले में क्या करा है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक मुकाबला जो वो लॉस में भी दिखा रहे हैं ना भैया, वो भी अगर आप देखोगे Knights का तो डॉल्फिन के खिलाफ यहाँ पर अच्छा Knights जो हारी थी वो यहाँ पर हारी थी डॉल्फिन के खिलाफ, स्टार्टिंग में मुकाबले इनके हुए थे। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर पी क्रूगर छत्तीस रन, एक गॉस ने 54 रन मारे थे पहले मुकाबले में, परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़िया रही थी। पी वैन बिल्जन की अगर मैं बात करूँ थर्टी थ्री रन, फिर उसके बाद बहरदीन ने 45 रन मारे। नीचे आपको और कोई ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करता हुआ नहीं दिखा। ऑलराउंडिंग बॉलिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, जे सिनमैन ने दो विकेट, बदूजा ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई, एफ एडम्स ने दो विकेट चटकाई, वॉन बर्ग ने एक विकेट चटकाई और उसके बाद कजीसो ने एक विकेट चटकाई है। बॉलर्स ने बढ़िया परफॉर्म करा है, पी क्रूगर ने भी यहाँ पर बॉलिंग करी है, पी क्रूगर ने यहाँ पर बैटिंग भी बढ़िया करी है, तो वो आपको देखकर चलना है, शायद आपके लिए गेम चेंजर हो सकता है। Knights ने सिर्फ और सिर्फ एक ही मुकाबला खेला है, तीन मुकाबले इनके रद्द हुए हैं, तो ये मान के चलो कि भैया बड़े दिन हो गए इन्हें खेले हुए को, करीब करीब आप मान के चलो कि बीस से पच्चीस दिन हो गए हैं कि इनने मुकाबला कोई भी नहीं खेला है। और लायंस की टीम रेगुलरली मैच खेल कर आ रही है, तो चांसेस ये हैं कि लायंस की टीम के परफॉर्मेंस ज़्यादा आपको बढ़िया देखने को मिलेगी। लायंस जो पिछला मुकाबला जहां पर ये जीत कर है वॉरियर्स के खिलाफ, उसकी अगर मैं बात करूं तो डोमिनिक हेंड्रिक्स ने इक्यानवे मारे थे और डी पोर्टिगर ने छियानवे। यहाँ पर इन दोनों प्लेयर्स ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करे थे, मुकाबला हमने कवर करा था और डी हेंड्रिक्स मैंने आपको एज ए डिफरेंशियल पिक दिए थे।
अगर आपने ट्राई करे होंगे डी हेंड्रिक्स उस मुकाबले में तो बहुत बढ़िया आपकी टीम परफॉर्म करके गई होगी। बी फॉर्चून आपके पास, एस मंगला आपके पास और फंगीसो आपके पास दो विकेट दो विकेट और तीन विकेट। बढ़िया परफॉर्मेंस रही है प्लेयर्स की, बॉलर्स की बढ़िया परफॉर्मेंस रही है लायंस की टीम की। Knights की टीम को इतना मौका नहीं मिला है अपने आप को मतलब दिखाने का और परफॉर्मेंस देने का, तो इस वजह से यहाँ पर आपको Knights के stats इतने बढ़िया लग भी नहीं रहे होंगे। मेन बात क्या है कि भैया Knights की टीम को सिर्फ और सिर्फ एक ही एक मौका मिला था बैटिंग करने का। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, एक ने 54 रन मारे हैं, बट अगर आप देखो तो इसको कितना ज़्यादा इग्नोर किया जा रहा है। आप ट्राई कर सकते हो तो तीनों के तीनों प्लेयर्स ट्राई कर, कर जाओ, अपनी ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, या तो मिनी ग्रैंड लीग में तीनों के तीनों प्लेयर्स ट्राई कर सकते हो अभी के लिए। एन वैन बर्ग और यहाँ पर आर रियाल रिकल्टन दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं। बैटिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूँ, आपका डी हेंड्रिक्स पिछले से पिछले मुकाबले में नब्बे प्लस रन की पारी खेल कर आया। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ, एफ बहदीन आपके पास है, दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं। जे सिनमैन आपके लिए एक बहुत तगड़ा ऑप्शन रहेगा। पी वैन बिल्जन आपको बॉलिंग भी करवा कर दे देगा और बैटिंग भी करवा कर दे देगा, एक आधे दो ओवर तो आपको निकाल कर दे ही देगा। तो ये आपके लिए ना एक डिफरेंशियल पिक रहने वाला है पी वैन बिल्जन, क्योंकि ये बहुत बढ़िया परफॉर्म कर सकता है। अभी के लिए जे सिनमैन के साथ बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं। आप अगर डिफरेंशियल पिक्स के साथ खेलना चाहते हो तो आपके यहाँ पी वैन बिल्जन का बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेगा। यहाँ पर अगर आप देखो, आपके पास डी पॉर्टिगर पिछले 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 मुकाबले में 96 रन की पारी खेल कर आया। उसके बाद पी क्रूगर आपके पास और उसके बाद एफ एडम्स। एफ एडम्स को ट्राई करना चाहते हो, पी क्रूगर को ट्राई करना चाहते हो, दोनों ही प्लेयर्स बढ़िया हैं, दोनों ही प्लेयर्स इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं। ई हॉकिंस, बी फॉर्च्यून दोनों ही प्लेयर्स ना बढ़िया परफॉर्म करा है, बट यहाँ पर अगर आप देखो ई हॉकिंस को आप ड्रॉप करके ए फंगीसो को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ई हॉकिंस की अगर मैं बात करूँ पिछले दो मुकाबलों में कंसिस्टेंसी विकेट तो चटकाई है, बट बी फॉर्चून जब चट ए फंगीसो जब चटकाता है तो बहुत बढ़िया परफॉर्म करके जाता है, तो इस वजह से आप ट्राई कर सकते हो उसे। बी फॉर्चून तो पक्का ही रहेगा। एम बदूजा, एस वन बर्ग में से कोई एक प्लेयर, एम बदूजा मेरे हिसाब से ज़्यादा बढ़िया प्लेयर हो सकता है आपके लिए, बट आपके ऊपर आप किस प्लेयर को लेकर जाना, एस वॉन बर्ग की सिलेक्शन ज़्यादा तो आप एस वॉन बर्ग के साथ भी जा सकते हो। अब अगर मेरी पर्सनल टीम की अगर आप बात करोगे, मैं थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ, मैं पी पी वैन बिल्जन के साथ जा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर तीन ऑलराउंडर, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ई हॉकिंस की जगह मैं सोच रहा हूँ मैं फंगीसो को लेकर जाऊँ। ये जो टीम है ये आपके लिए मिनी ग्रैंड लीग की टीम है, स्मॉल लीग में मत ट्राई करना इस टीम को। छः पाँच का ही रेशो लिया है मैंने लायंस और Knights का, तो ये देखकर चलना कि ये छः पाँच का ही रेशो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। सात चार का रेशो भी अगर आप करना चाहते हो तो सात चार के रेशो के साथ भी जा सकते हो। सबसे पहली टीम कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मेरे हिसाब से रियान रिकल्टन ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन रहेगा एज अ वाइस कैप्टनसी या कैप्टनसी अगर आप देना चाहो। उसके बाद अगर मैं बात करूँ आपके पास डी पॉर्टिग्यूर ना बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है, कंसिस्टेंसी से परफॉर्म करा है। F Adams as a vice captain या नहीं तो आपके पास एफ बहरदीन का ऑप्शन रहेगा। एफ एडम्स या पी क्रूगर में से मेरे हिसाब से पी क्रूगर शायद आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मिनी ग्रैंड लीग की टीम है, आपको रिस्क तो थोड़ा सा लेना ही पड़ेगा। सबसे पहली टीम की अगर मैं बात करूं कैप्टनसी यहाँ पर रियाल रिकल्टन, एन वैन बर्ग आपके पास है, उसके बाद Gauss as a vice captain, D Hendricks, J Sinman, एफ बहरदीन, उसके बाद डी पोर्टिगर आपके पास है, उसके बाद E Hawkin, B Fortune, M Baduza और एस वन बग। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league, small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूँ, कैप्टनसी यहाँ पर जो दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर डी हेंड्रिक्स को, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर एन वैन बर्ग को दे रखी है, उसके बाद याल डेकल्टन, डब्ल्यू मार्शल, उसके बाद रिजा हेंड्रिक्स आपके पास है, उसके बाद एफ बहरदीन, फिर उसके D Potgieter, B Fortune, M Baduza के मोहाले और उसके बाद एस वन बर्ग आपके पास है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। तीसरी और आखिरी टीम की अगर मैं बात करूँ, मिनी ग्रैंड लीग में लगा सकते हो, एक मेंबर दो, मतलब एक मेंबर कह रहा हूँ यहाँ पर पाँच मेंबर या दस मेंबर या पच्चीस मेंबर तक की टीम ये आपके लिए हो सकती है। प्लस साथ में अगर मैं बात करूँ इस मैच में सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के ऊपर फोकस करना, स्मॉल लीग के ऊपर नहीं, क्योंकि अगर आप देखो तो भैया Knights के, Knights की टीम ने इतने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, सिर्फ और सिर्फ एक मुकाबला खेला है। अभी बीस या बाईस दिन के बाद ये दोबारा मुकाबला खेल रही हैं। तो मेन बात यह है कि भैया इनके प्लेयर्स ने अभी के लिए प्रैक्टिस नहीं करी है। जो मेन मैचेस की प्रैक्टिस होती है वो अलग होती है, आप चाहे नेट पे कितनी प्रैक्टिस कर लो, मेन मैचेस का प्रेशर प्लस यहाँ पर जो प्रैक्टिस होती है वो अलग ही होती है। तो वो आपको देखकर चलना है। हो सकता है कि टीम इतनी बढ़िया ना परफॉर्म करे, हो सकता है कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर जाए। तो अभी के लिए कोई भी कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। मेन बात क्या है, ग्रैंड लीग खेलोगे तो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर पाओगे। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।